जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं रिसेंटली एक महीना गोवा में था तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा some must have outfits to look your fashionable best in Goa. अब गोवा में आपका बहुत सारा टाइम तो बीच पर जाने वाला है, इसलिए a good pair of shorts is very necessary. Fashion for me is comfort. लेकिन हाँ, गोवा में मैं एक चीज़ का बहुत ध्यान रखता हूँ कि मैं ऐसे शॉर्ट्स को चूज़ करूँ जो मैं बाहर किसी रेस्टोरेंट या फिर गोवा की मार्केट्स में भी पहनकर घूम सकता हूँ और सेम शॉर्ट्स में मैं पानी में भी घुस सकता हूँ। और साथ ही साथ मैं बहुत ज़्यादा लाउड कलर्स नहीं प्रेफर करता हूँ। I prefer a little subtle colours. हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखता हूँ कि अगर नीचे मैंने प्रिंटेड शॉर्ट्स पहने हैं तो ऊपर मेरी टी शर्ट या शर्ट जो है वो सॉलिड कलर की होनी चाहिए। प्रिंट ऑन प्रिंट मेरे हिसाब से बहुत ही कंफ्यूजिंग और वियर्ड लगता है। आप अपने बीच लुक्स को स्टाइल कर सकते हैं विद सम नाइस एक्सेसरीज, बस ध्यान रहे स्विमिंग करते टाइम ये बह ना जाए। और हाँ, जैसे कि बोलते हैं ना कि you can never go wrong with black, वैसे ही मुझे लगता है कि when you are at the beach you can never go wrong with white. तो हमेशा वाइट कलर अपने साथ ज़रूर रखिए। ये जो शॉर्ट्स हैं ज़ारा की हैं, लेकिन हाँ कॉटन की हैं, तो इसलिए इनमें मैं पानी के अंदर बिल्कुल नहीं घुसूंगा। मूविंग ऑन, ये जो शॉर्ट्स मैंने पहनी हैं ये डार्कर कलर की हैं और मैं इन्हें इसलिए प्रेफर करता हूँ क्योंकि ये जल्दी गंदी नहीं होती और फिर इनके ऊपर आप कलरफुल शर्ट्स या टी शर्ट्स पहनकर एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। तो मैं अपनी काफ़ी शॉपिंग ज़ारा और एच एन एम से करता हूँ, but for shorts I personally prefer H and M more. और हाँ, I know Zara expensive हो सकता है, तो ऑलवेज कीप इन माइंड कि सेल के टाइम शॉपिंग कीजिए ताकि आपका ज़्यादा खर्चा ना हो। अब चलते हैं शर्ट्स की तरफ। तो जैसे मैंने पहले भी कहा था कि white colour is a must, और वो इसलिए क्योंकि चाहे सनसेट हो या सनराइज हो या फिर आप बीच पर हो, जो वाइट कलर है ना वो बहुत ही अच्छा लगता है फोटोज़ और वीडियोज़ में, एकदम निखर के आता है। बस हाँ, एक चीज़ का ध्यान आपको देना पड़ेगा क्योंकि वाइट कलर है तो गंदा जल्दी हो जाता है, इसलिए इस चीज़ का आप प्लीज़ ध्यान दीजिए, but it is a must in your wardrobe. अगर आपको प्लेन वाइट शर्ट नहीं पसंद तो कोई नहीं, आप प्रिंटेड के लिए भी ऑप्ट कर सकते हैं। मैंने ये वाली चूज़ इसलिए की है क्योंकि ये एक परफेक्ट बीच वेयर भी है, वेर एज अगर मुझे रात को कहीं पार्टी शार्टी करने के लिए जाना है तो मैं इनके नीचे कोई कूल सी लाउंज पैंट्स पहन सकता हूँ, अच्छे स्नीकर्स पहन सकता हूँ और इस शर्ट को एक परफेक्ट पार्टी लुक भी बना सकता हूँ। ट्रैवल करते वक्त यही ध्यान रखिए कि कैसे आप अपने कपड़ों को अलग-अलग तरीकों से स्टाइल कर सकते हैं ताकि अलग ओकेजन्स पर पहन सकें और इससे आपका लगेज कम होगा। अब चलते हैं थोड़ा कलर की तरफ, वरना आप लोगों को लगेगा कि मैं ब्लैक एंड वाइट दुनिया का इंसान हूँ। तो ये है एक ग्रीन कलर की shirt, it has very nice boho prints और ये परफेक्ट है क्योंकि गोवा की वाइब और फील के साथ जाती है। तो कुछ भी अगर आपके पास बोहो वाइब में हो तो उसको ज़रूर पहनिए। I personally prefer this for a lunch और फॉर एन इवनिंग। और ये लुक कंप्लीट करने के लिए मैंने पहने हैं कलरफुल ग्लासेस।
ये लुक इसलिए अच्छा है क्योंकि ये बहुत ही कलरफुल वाइब्रेंट है और इसके साथ आपकी जितनी मर्जी हो आप उतना एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। So just go all out. Coordinated sets आजकल काफ़ी फैशन में है, डिमांड में है और ये वाला जो है मैंने लिया था सिर्फ पाँच सौ रुपये में सरोजनी मार्केट दिल्ली से। तो दिल्ली वाले जो भी हैं जल्दी से सरोजनी मार्केट जाइए and get your coordinated sets. और ये परफेक्ट है अगर आपको गोवा की मार्केट्स घूमना है तो उसके लिए परफेक्ट है, वेरी ब्रीदेबल, वेरी कंफर्टेबल। और अगर धूप ज़्यादा हो तो आप इसको एक कैप के साथ और अच्छे सनग्लासेस के साथ एक्सेसराइज कर सकते हैं और बीच भी इसमें आप घूम सकते हैं। अब चलते हैं हमारे अगले लुक की तरफ। और आप सभी ने नोटिस किया होगा कि मैंने अभी तक ना कोई भी टी शर्ट नहीं पहनी थी, और वो इसलिए क्योंकि I prefer shirts in Goa. But when it comes to T shirts I prefer colourful T shirts, जैसे कि ये येलो वाली है। और इस लुक में हमने नीचे पहने अपने नाइकी शूज जो आपने पहले भी देखे होंगे, और ये लाउंज पैंट्स हैं जो कॉर्डरॉय की वो नहीं है, and gives a very cool, very breezy, very comfy vibe. और इस पूरे लुक को हमने कंप्लीट किया है एक हैट और सनग्लासेस के साथ। अब इस वीडियो की final outfit has to be black. और ये जो आउटफिट है ना, ये बहुत कंफर्टेबल होने के साथ साथ बहुत स्टाइलिश भी है। ये नीचे एक वेस्ट है और उसके ऊपर मैंने डाली है ये नेट वाली शर्ट। और इसमें क्या है कि आप वेस्ट में बीच एंजॉय कीजिए और रात को जब आपको पार्टी करने के लिए जाना है, नाइट आउट के लिए जाना है, तो ऊपर से ये शर्ट डाल लीजिए और ये परफेक्ट लुक बन जाता है। और साथ ही में जो पीछे मैंने आपको लाउंज पैंट्स और शूज़ दिखाए थे उनके साथ कंप्लीट होता है ये लुक। तो ये था हमारा ये video of outfits from Goa. Of course मैं गोवा एक महीने के लिए था तो बहुत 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 सारी और आउटफिट्स हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा अगले व्लॉग में। साथ ही में मैं फोटोज यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ ताकि अगर आपको कोई भी लुक पसंद आए तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, पूछिए उस लुक के बारे में कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो I will be more than happy to help you in the comment section. तो प्लीज़ इस व्लॉग को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस व्लॉग से इंस्पिरेशन लेके जल्दी से वो अगली ट्रिप प्लान कीजिए। और हाँ, I know ज़ारा महंगा है, लेकिन अगर आप सेल में शॉपिंग करेंगे तो आप बहुत ही फायदे में रहेंगे। एंड द अदर थिंग, उनकी वेबसाइट ज़रूर चेक कीजिए क्योंकि वहां पर बहुत ही रेगुलरली वो लोग डील्स देते रहते हैं।